देश के प्रधान मंत्री के नामे मुझे एक फिर से एक बार ये सौफा के मिला है कि मैं राजा महेंदर प्रताब जी जैसे विजिनरी और महान स्वातंत्र सेनानी के नाम पर बन रही यूनिवर्सिटी का सिला न्यास कर रहा कि मेरे जीवन का ये बड़ा सौखा किया है और ऐसे पवित्र अउसर पर आप इतनी बड़ी संख्या में आशिर्वात देने आए जंता जनार्दन के दर्शन करना ये भी शक्ति दायक होता है साथियों राजा महेंद्र प्रताप स्रीजी सिर्फ भारत की आजादी के लिए नहीं लड़े उन्होंने भारत के भविश्य के निर्मान की निव में भी सक्रिय योगदान दिया था उन्होंने अपनी देश विदेश की यात्राओं से मिले अनुभव का उप्योग भारत की सिक्षा विवस्ता को आजुनिक बनाने के लिए गिया व्रतलामन में आजुनिक टेक्निकल कॉलेज उन्होंने अपने संसाधनों से अपनी पैत्रूप संपत्ति को दान करके बनवाया अलीगण मुस्लिब इनिवस्तिती के लिए भी बड़ी जमीन राजा महेंदर पृताप सीजी ने ही दी थी आज आज आजी के इस अमरित कान में जबी कीसवी सदी का भारफ सिच्छा और कौशल के नए दोर की तरफ पर चला है तब मा भारती के ऐसे अमर सपूत के नाम पर विश्व विद्याले का निर्माण उन्हें सच्ची कार्यांजली है इस विचार को साकार करने के लिए योगी जी और उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई साथियों ए विश्व विद्याले आदुनित सिच्छा का एक बड़ा केंद्रतों बनेगा ही साथि देश में डिफेंस से जुड़ी पढ़ाई डिफेंस मैनिपेक्टरिंग से जुड़ी टेकनोलोजी और मैन पावर बनाने वाला सेंटर भी बनेगा नई राष्ट्रिय सिच्छा निती में जिस तरह सिच्छा काउशल और स्थानिय भासा में पढ़ाई इस पर बल दिया गया है उससे इस विश्व विद्यालई में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को बहुत लाब हो गए अपनी सइन्य ताकात को मजबूत करने के लिए आत्मंदिर फरता की तरह बढ़ने भारत के प्रयासों को इस विश्व विद्याले में होने वाली पढ़ाई नई गती देगी आदेशी नहीं दुनिया भी देख रही है कि आदुनिक ग्रनेट और राइफल से लेकर लड़ा को विमान आदुनिक ड्रॉन युद्ध पोर्ट ये सब भारत में ही निर्वित करने का अभियान चल रहा है भारत दुनिया के एक बड़े डिफेंस इंपोर्डर की छबी से बाहर निकल कर वरना हमारी छबी यही है हम डिफेंस के लिए जो भी चाहिए इंपोर्ड करते हैं बाहर से मंगवाते रहते हैं आज़ादी के पचातर साल हो गए हम मंगवाते रहते हैं इस छबी से बाहर निकल कर दुनिया के एक एहम डिफेंस एक्सपोर्टर की नई पहचान बनाने के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहे हैं भारत की इस बदलति पहचान का एक बहुत बड़ा केंडर यह हमारा उत्तर प्रदेश बनने वाला है और उत्तर प्रदेश के सावसत के नाते मुझे इस बात का विशेश गर्व है साथियों थोड़ी देर पहले डिफेंस कोरिडर के अलीगड नौड की प्रगति का मैंने अवलोकन किया अलीगड में ही डिफेंस मैनिफेक्टरिंग से जुड़ी देर दर्जन से अधिक कम्पनियां सैंकडो करोड रुप्य के निवे से हजारों नए रोजगार यहां बनाने वाली है अलीगड नौड में छोटे हथियार आयूद ड्रोन एरो स्पेस मेटल कम्पोनेंट्स एंट्री ड्रोन सिस्टिम डिफेंस पैकेजिंग ऐसे उत्पात बन सके इसके लिए नए उद्योग लगाए जा रहे हैं ये पदलाव अलीगड और आज पास के छेत्र को एक नई पहचान देगा साथियों अभी तक लोग अपने घर की या अपने दुकान की सुरक्षा के लिए अलीगड के भरो से रहते थे पता है ना क्योंकि अलीगड का ताला अगर लगा होता था तो लोग निस्चिन्थ हो जाते थे और मुझे आज बच्पन की एक बात करने का मन कर रहा है करीब पच्पन साथ साल पुरानी बात है हम बच्चे थे तो अलीगड से ये ताले के जो सेल्स्पैन होते थे एक मुस्लिम महरबान थे वो हर तीन महने हमारे गाव आते थे अभी भी मुझे आद है वो काली जाकिट पहनते थे और सेल्स्पैन के नादे दुकानों में अपना ताला रखके जाते थे और तीन महने के बाद आकर के पैसे ले जाते थे गावं के अगल वगल के गावं में भी वैपारियों के पाद जाते थे उनको भी ताले देते थे और मेरे पिटाजी से उनकी बड़ी अच्छी दोस्ती थी और वो आते थे तो चार-चे दिन हमारे गावं में रुकते थे और तिन भर जो पैसे वो वसूल करके ले आते थे तो मेरे पिटाजी के पाद छोड़ देते थे और मेरे पिटाजी उनके पैसों को समालते थे और चार-चे दिन के बाद जब वो मेरा गावं छोड़ करके जाते थे तो मेरे पिताजी से वो सारे पैसे ले करके फिर वो अपना ट्रेन से निकल जाते थी और हमने बच्चपन में दो शेहरों उत्तरप्रदेश के बड़े परिसित रहे एक सितापूर और दूसरा अलीगड़ हमारे गाउं में अगर किसी को आँख की बिमारी में ट्रिक्पेंट करनी है तो हर कोई कहता था सितापूर जाओ हम जाना समझते नहीं थे लेकिन सितापूर सब के सुनते थे और दूसरा इस महासाई के कारण अलीगड़ बार बार सुनते थे लेकिन साथियों अब अलीगड़ के रक्षा उपकरन भी कल तक जो अलीगड़ ताले के जर्ये गरों की तुकानों की रक्षा करता था वो 21 स्थदी में ये मेरा अलीगड़ हिंदुस्तान की सीमाओं की रक्षा करने का काम करेगा यहाँ ऐसे आयूद बनेंगे बन रिस्टिक बन प्रोड़क योजना के तहब यूपी सरकार ने अलीगड़ के तालों और हार्ड़वेर को एक नई पहचान दिलाने का काम किया है इससे युवाओं के लिए MSMES के लिए नए अवसर तयार हो रहे हैं अब डिफेंस इंडस्टि के जरिये भी यहाँ के मौजुदा उद्वियों को MSMES को विशेश लाब होगा और नए MSMES के लिए प्रोड़साहन भी प्राप्त होगा जो छोटे उद्वियों है उनके लिए भी डिफेंस कोरिडोर का अलिगड नोड नए मोके बनाएगा भाई और बैंडों डिफेंस कोरिडोर के लखनव नोड में दुनिया की सबसे बहतरी बहुत बड़ी महत्वपुन युनीट लगने का प्रस्ताव है यूपी डिफेंस कोरिडोर ऐसे ही बड़े निवेश और रोजगार के बहुत बड़े अवसरों को लेकर के आ रहा है साथियों आज उत्तरप्रेश देश और दुनिया के हर छोटे बड़े निवेशक के लिए बहुत आकर्शक स्थान बनता जा रहा है ये तब होता है जब निवेश के लिए जरूरी माहोल बनता है जरूरी सुविधाएं मिलती है आज उत्तरप्रदेश डबल इंजिन सरकार के डबल लाब का बहुत बड़ा उदार है योगी जी और उनकी पूरी टीम ने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र पर चलते हुए उत्तरप्रदेश को नई भूमिका के लिए तयार किया है अब सबके प्रयास से इसे और आगे भी बढ़ाना है समाज में विकास के अउसरों से जिनको दुर रखा गया ऐसे हर समाज को सिक्षा और सरकारी नोकरियों में आउसर दिये जा रहे हैं आज उत्तरप्रदेश की चर्चा बड़े इंफ्रास्ट्रक्टर प्रोजेक्स और बड़े फैंसलों के लिए होती है पस्षी में उत्तरप्रदेश तो इसका एक बहुत बड़ा लाबार्ती है ग्रेटर नौयडा में इंटीग्रेटेड इंडरस्ट्रियल टाउंशिप का दिरमान मल्टी मोर्डल लोजिस्टिक्स हब जेवर इंटरनेस्टल एरपोर्ट दिल्ली मेरड रीजिनल रैपिट टांजिट सिस्टेम मैट्रो कनेक्टिविटी आधुनिक हाइवे और एक्प्रेस वे ऐसे अनेक काम आज पस्षी में उत्तरप्रदेश पे हो रहे है यूपी में चल रहे ये हजारों करोर रुपिये के प्रोजेक आने वाले बर्षों में भारत की प्रगितिक का बड़ा आधार बनेगी भाई और बैनों मुझे आज ये देखकर बहुत खुशी होती है कि जिस यूपी को बेश के विकास में एक रुकावट के रुपे देखा जाता था वही यूपी आज देश के बड़े अभियानों का नित्रुत्व कर रहा है सवचालय बनाने का अभियान हो गरीबों को अपना पक्का घर देना हो उजवला के तहट गैस कनेक्शन हो बिजली कनेक्शन हो पी-एम किसान सम्मान नीदी हो हर योधना हर मिशन में योगी जी के यूपी ने देश के लक्षों को हासिल करने में अग्रणी भूमी का निभाई है वरना मुझे तो याद है वो दिन मैं भूल नहीं सकता हूँ जब 2017 से पहले गरीबों की हर योजना में यहां रोडे अटकाए जाते थे एक एक योजना लागू करने के लिए बर्जनों बार केंद्र की तरफ से चिठ्ठी लिखी जाती थी लेकिन यहां उस गती से काम नहीं होता था यह मैं 2017 के पहले की बात कर रहा हूँ जैसे होना चाहिए था वैसा नहीं होता था साधियों यूपी के लोग भूल नहीं सकते कि पहले यहां किस तरह के गोटाले होते थे किस तरह राज काज को प्रश्चाचारियों के हवाले कर दिया गया था आज योगी जी की सरकार पूरी इमानदारी से यूपी के विकास में जुटी हुई है एक दौर था जब यहां शाचन प्रशाचन गुन्डों और माप्याओं की मनमानी से चलता था आज़ादी के इस अमरिक काल में ग्रामिन अर्थ ववस्ता में भी तेजी से बडलाव हो रहे बडलाव के साथ कैसे तालमिल बिठाना पड़ता है इसका रास्ता स्वयम चौदरी चरण सीजी ने दसकों पहले देश को दिखाया है जो रास्ता चौदरी साहम ने दिखाया उनसे देश के खेती मद्दूरों और छोटे किसानों को कितना लाब हुआ ये हम सभी जानते हैं आज की अनेक पेडिया उन सुधारों के कारण के पास दो हेक्टर से भी कम जमीन है और हमारे देश में इसलिए केंद्र सरकार का हो ऐसे अनेक फैसले छोटे छोटे किसानों को ससक्त कर रहे हैं कोरोना के इस समय में देश भर के छोटे किसानों के खाते में सरकार ने एक लाग करोड रुपिये से अधिक सीधे ट्रांसफर किये हैं इसमें पचीस हजार करोड रुपिये से ज़्यादा सिरब यूपी के इन किसानों को मिले हैं मुझे इस बात की खुसी है कि यूपी में बीते चार सावों में MSP पर खरीद के नए रिकॉर्ड बने है गन्ने के भुपतान को लेकर के भी जो परिशानी आती थी उन्हें लगातार कम किया जा रहा है बीते चार साल में यूपी के गन्ना किसानों को एक लाग चारीस हदार करोड पर जादी का बुकता किया गया आने वाले साल तो यूपी के गन्ना किसानों के लिए नई संभावनाओं के जरवाजे खोलने वाला गन्ने से जो इथेनोल बनता है बायोफियल बनता है उसका उप्योग इंधन में बढ़ाया जा रहा है इसका बढ़ा लाग पस्चिम यूपी के गन्ना किसानों को भी होने वाला है साथियों अलीगण समय पूरा पस्ची में उत्तरप्रेज आगे बढ़े इसके लिए योगी जी की सरकार और केंद्र सरकार कंदे से कंजा मिलाकर दिन रात महनत कर रही है हमें मिलकर इस खेत्र को और समर्द करना है यहां के बेटा बेटियों के सामर्द को और बढ़ाना है और विकास विरोधी विकास विरोधी हर ताकत से उत्तरपदेश को बचाना है